श्री शद्गुरू महाराज कीजे श्वामी श्री रामकृष्ण परमहंस जी महाराज की अम्रितवानी ज्ञान अज्ञान दोनों के पार हो जाओ तभी उन्हें जान पाओगे नानात्व का ज्ञान ही अज्ञान है पांडित का अहंकार भी अज्ञान जन्य ही है एक इश्वर शर्व भूतों में विराजमान है इस निश्चयात्मक बुद्धी का नाम ज्यान है उन्हें विशेश रूप से जानना ही विज्यान है मानलो की पैर में काटा चुभा है उस काटे को निकालने के लिए और एक काटे की जरुरत पड़ती है फिर उस काटे के निक चल जाने पर दोनों काटों को फेंक दिया जाता है इसी प्रकार अज्यान रूपी काटे को निकालने के लिए पहले ज्यान रूपी काटे को लाना पड़ता है फिर उन्हें पाने के लिए ज्यान अज्यान दोनों को फेंक देना पड़ता है वे ज्यान अज्यान के पड़े जो हैं लक्ष्वन ने कहा था राम कितना आशचर्य है इतने बड़े ज्ञानी वशिष्ट देवजी भी पुत्रशोक से अधिर होकर रो पड़े राम ने कहा भाई जिसमें ज्ञान है उसमें अज्ञान भी है जिसे एक का ज्ञान है उसे अनेक का भी ज्ञान है जिसे प्रकास का अनुभब है उसे अंधकार का भी अनुभब है ब्रहम ज्यान अज्यान के पार है पाप पुन्य के पार है धर्म अधर्म के पार है शूची अशूची के पार है एक बेक्ति ने प्रश्ण क्या है दोनों काटों को फेक देने के बाद क्या रह जाता है श्री रामकृष्ण ने कहा नित्य सुद्ध बोध रूपम वह तुम्हे कैसे समझाओं अगर तुमसे कोई पूछे कहो घी कैसा लगा तो तुम उसे घी का स्वाद कैसे समझाओगे ज्यादा से ज्यादा तुम उसे इतना ही कह सकते हो कि घी घी के जैसा हिल लगा एक नववधू ने उसकी शकी से पूछा था तेरे पती आये हुए हैं अच्छा बहन पती के आने पर किस तरह का आनन्द होता है वह नववधू बोली बहन तेरा विवा होने के बाद जब तेरे पती आएंगे तब तु यह समझ पाएगी अभी तुझे कैसे समझाओं चीडिया के घोशले को यदि नश्ट कर दिया जाए तो वह उड़ती हुई अकास का आस्रे लेती है इसी प्रकार यदि देह और जगत का बोध चला जाए तो जीवात्मा मानो परमात्मा रोपी अकास में उड़ जाता है शमाधी मगन हो जाता है जीव के मरे बिना शीव नहीं आता अर्थात जीवत्व के नश्ट हुए बिना शीवत्व प्राप्त नहीं होता फिर शीव के सब बने शिवा मा अनंद मई उसके वक्ष अस्तल पर नित नहीं करती अर्थात इस शीवत्व अभिव मान का भी अतिकर्मन करने के बाद ही कोच आनंद की अवस्था प्राप्त होती है कपूर को जलाने पर कुछ भी नहीं बचता विचार का अंत हो जाने पर शमाधी होती है उस शमय मैं तुम जगत इन सब का चिन्ह मात्र नहीं रहता मन पर ब्रह्म में लिन हो जाता है अंकार के दूर हो जाने पर जिवत्व का नाश हो जाता है इस अवस्था में शमाधी में ब्रह्म का शक्षादकार होता है जीव नहीं ब्रह्म ही ब्रह्म का शक्षादकार करता है किसी भक्त के यह कहने पर कि इश्वर अवांग मन मनस गोचर है मन बुद्धी तथा वानी के अगोचर है स्री रामकृष्ण ने कहा नहीं यद पीवे इस मन के गोचर नहीं है तथा पीवे सुद्ध मन के गोचर है इस बुद्धी के गोचर नहीं है परंतु सुद्ध बुद्धी के गोचर है कामिनी कांचन की आशक्ती के दूर होते ही सुद्ध मन और सुद्ध बुद्धी का उद मुनियों ने उनके दर्शन नहीं किये उन्होंने शुद्ध बुद्धि के द्वारा शुद्ध आत्मा का शाक्षात कार किया था श्री शद्गुरु महाराज कीजे